रोज़ के पराठे खा के बोर हो गए हैं और गार्लिक ब्रेड बनाना थोड़ा सा मुश्किल लगता है, तो क्यों ना हम अपने रोज़ के पराठे में ही बटर और गार्लिक का फ्लेवर दे दें। बहुत ही आसान रेसिपी है और इतना टेस्टी पराठे बनके तैयार होंगे कि आप इसे एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाना चाहेंगे। रेसिपी जानने के लिए पूरे वीडियो को ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं बटर और गार्लिक के फ्लेवर वाले पराठे बनाना। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है 2 कप आटा। जो भी चीज़ें हमें पराठे बनाने में लगता है बस हम वही चीज़ें पहले यूज़ करेंगे। थोड़ा सा नमक डाल दें, पर नमक की क्वांटिटी थोड़ी सी कम रखें क्योंकि बाद में हम इसमें बटर मिलाने वाले हैं। 1 चम्मच तेल डाल दें। थोड़ा थोड़ा करके पानी मिला के आटा गूंद लें। जैसे आप सिंपल पराठे बनाने के लिए आटा गूंदते हैं, बस बिल्कुल उसी तरह से आटे को अच्छी तरह से गूंद लें और फिर इसे एक गीले कपड़े में ढक के रखें या फिर एक एयर टाइट डिब्बे में बंद करके रख दें ताकि आटा बिल्कुल भी ना सूखे और पराठे अच्छे से बन जाएं। जो हम बटर और गार्लिक का फीलिंग तैयार करेंगे, इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है 50 ग्राम बटर, करीब 15 कलियाँ लहसुन के मैंने काट के लिए हैं, बारीक काट लें लहसुन को। थोड़े से धनिए के पत्ते अच्छी तरह से धो के साफ करके बारीक काट लिया है। बटर को रूम टेम्परेचर में ले आएँ, इसे अच्छी तरह से ऐसे मिला लें एक बार। फिर इसमें कटे हुए लहसुन मिला दें, हरे धनिए के पत्ते मिला देंगे। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें।
बटर और गार्लिक को अच्छी तरह से मिलाने के बाद इसे अलग रख लेंगे और अभी हमने जो आटा गूंद के रखा था डिब्बे में उसे निकालेंगे। एक दो बार और अच्छी तरह से मिला लेंगे। फिर इसके 2 हिस्से कर लेंगे। हर एक हिस्से का हमें 4 हिस्सा करना है। 2 कप आटे में से हमारा 8 पराठे बनके तैयार हो जाएंगे। हर एक लोई को अच्छी तरह से शेप दे दें, गोल बना लें। बस ये अभी तैयार है, इसे भी हम ढक के रखेंगे। पराठा रोल करने के लिए मैंने यहाँ पे रोलिंग पिन ले लिया है, फिर कुछ सूखा आटा ले लिया है। बटर और लहसुन का मिक्स करके हमने पहले से ही रखा है। थोड़ा सा सूखा आटा हर एक लोई के ऊपर लगा के जैसे आप रोज़ रोटी या चपाती बेलते हैं उसी तरह से इसे रोल करना है। इसके ऊपर फिर अच्छी तरह से बटर और गार्लिक को स्प्रेड करें।
अगर आपके पास ब्रश है तो ये और अच्छी तरह से स्प्रेड हो जाएगा, या फिर आप इसे हाथों से भी अच्छी तरह से स्प्रेड कर सकते हैं। अगर आपको चिली फ्लेक्स पसंद हो तो थोड़ा सा इसमें चिली फ्लेक्स भी मिला दें, पर ये ऑप्शनल है, अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मत डालिए। फिर पराठे को फोल्ड कीजिए जिस तरह वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसके ऊपर और थोड़ा सा बटर और गार्लिक लगाइए। आप चाहें तो स्टेज में थोड़ा सा सूखा आटा भी इसके ऊपर डाल सकते हैं। दोबारा फोल्ड करें और जैसे हम त्रिकोना पराठा बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से इसको रोल करना है। हल्के हाथों से इसे रोल करें, क्योंकि अंदर बटर और गार्लिक का फीलिंग है तो ये थोड़े से नरम होते हैं, इसीलिए इसे एकदम हल्के हाथों से हमें रोल करना है। बस एक पराठा हमारा रोल होके तैयार है। दूसरे पराठे को भी इसी तरह से हम रोल कर लेंगे। ऊपर से थोड़ा सा बटर और गार्लिक को स्प्रेड करें। मैंने जो 50 ग्राम बटर की क्वांटिटी ली थी और 15 लहसुन की कलियां इसमें काट के डाले थे, वो 8 पराठे के लिए सफिशिएंट होंगे। जैसे हमने पहला पराठा तैयार किया था, बिल्कुल उसी तरह से दूसरा भी बना लेंगे। बस मैं यहाँ पे 2 ही पराठे पहले बनाऊंगी। बस दोनों पराठे मैंने तैयार कर लिए हैं। अभी इसे मैं पकाने के लिए ले लूँगी। तवे को गर्म होने के लिए मैंने पहले से ही रख दिया था। अभी गर्म तवे के ऊपर पराठे को डाल दें। पराठा डालने के बाद फ्लेम को मीडियम पे करें। ऐसे पलटते हुए ऐसे अच्छी तरह से पका लें। जब ये दोनों तरफ से अच्छे से पक जाएं, फिर इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगाएंगे। आप चाहे तो घी भी लगा सकते हैं।
बस पराठा हमारा अभी बनके तैयार है। इसे निकाल के एक अलग प्लेट में रख लेंगे। दूसरे पराठे को भी हम बिल्कुल उसी तरह से तैयार कर लेंगे। दोनों तरफ से अच्छी तरह से सेंक लें। फिर जब ये अच्छी तरह से पक जाए दोनों तरफ से तो हल्का सा तेल या घी इसके ऊपर लगा लें। मुझे उम्मीद है कि मेरी आज की ये बनाई हुई रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें। मेरे channel my cooking and more को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पर क्लिक करें। मेरे आने वाले वीडियो के सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे।
और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। पराठे हमारे बनके तैयार है। इसे आप कोई भी करी या घोरमा के साथ सर्व कर सकते हैं। मैंने आज इसे वेजिटेबल घोरमा के साथ सर्व किया है। खाने में बहुत ही टेस्टी है, एक बार ज़रूर ट्राई करें।